Hello dear students, welcome to Magnet Brains. I am Salik, your maths educator, और आज मैं लेकर के आया हूं आपके लिए भाई पार्ट टू। जी हाँ, most important questions power pack series चल रही थी, पार्ट वन हो गया था जिसमें हमने एमसीक्यूज और ट्रू फॉल्स डिस्कस कर लिए थे। आज हम करेंगे पार्ट टू, जहां पर हम करेंगे matching, match the following type questions, fill in the blanks और very short answer type questions कर लेंगे भाई पार्ट टू में। तो स्टूडेंट्स, बेस्ट मेथड है, बेस्ट वे है रिवाइज करने की। क्या है सर? बेस्ट वे है मेरे साथ एम आई क्यूज और एम सी क्यूज करो, क्योंकि जब मैं आपको क्वेश्चंस कराऊंगा टॉपिक्स भी कॉन्सेप्ट्स भी रिकॉल कराता जाऊंगा। तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। पिछले वाली क्लास आपने नहीं देखी तो जाकर के देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा। और इस चैप्टर के सारे कॉन्सेप्चुअल वीडियोस, ncert solution आ चुके हैं। चलिए भाई शुरू करते हैं आज की क्लास। क्लास स्टार्ट करने से पहले let me tell you about Magnet Brains. Magnet Brains अकेला इकलौता ऐसा प्लेटफॉर्म जो प्रोवाइड करा रहा है हाई क्वालिटी एजुकेशन। यहाँ पर आपको किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ तक सारी क्लासेस के सारे सब्जेक्ट कोर्सेज सेट मिल जाते हैं बिल्कुल फ्री में। हर क्लास का हर कोर्स सेट में आपको मिल जाएगा भाई ncert questions, ncert based conceptual videos, और आपको मिलेंगे भाई MIQs, multiple choice questions और बहुत कुछ आपको मिल जाएगा बिल्कुल फ्री में। आपको quick revision videos, one shot revision, ये सब भी बिल्कुल फ्री में मिल जाता है। और स्टूडेंट्स आपको लाइव सेशंस मिलते हैं, यहाँ पर आप अपने रियल टीचर से रियल टाइम में अपने डाउट्स डिस्कस कर सकते हो, पूछ सकते हो बिल्कुल फ्री में। ये सब कुछ अवेलेबल है CBSE board Hindi medium, CBSE board English medium, UP board, Bihar board, MP board के लिए। और ये सब कुछ आपको मिल जाएगा हमारी वेबसाइट पर W W W dot magnet brains dot com, हमारी ऐप पर, सेम नेम से ऐप है प्ले स्टोर पर, और हमारे यूट्यूब चैनल पर आपको मिल जाएगा सब कुछ बिल्कुल फ्री में बॉस। ऑल राइट किड्स, चलिए भाई शुरू करते हैं आज की क्लास जल्दी से। आज की क्लास है most important questions part two, algebraic expression chapters class seventh maths. चलिए भाई मैचिंग, पहला question match the column type question. दो मैचिंग हम लोग करेंगे भाई इसमें। Match the column A with column B. Column A को एक बार पढ़ लेते हैं जल्दी से। कॉलम ए में लिखा है coefficient of x in 24xy, factors of 5xy square, sum of 9x square y square and 2x square y square, sum of minus two x square y square and minus nine x square y square. बहुत बढ़िया। राइट साइड्स में इन सबके आंसर्स लिखे हैं, शफल होकर के देखते हैं भाई। हम राइट साइड देख ही नहीं रहे, हम लेफ्ट साइड देखते हैं, सॉल्व करते हैं। कोफिशिएंट ऑफ एक्स, कोफिशिएंट का मतलब मैंने आपको बताया था सात वाला। एक्स के साथ में क्या है मल्टीप्लाई में, एक्स के साथ में क्या है मल्टीप्लाई में, भाई ये लिखा है 24xy। एक्स के साथ में क्या है मल्टीप्लाई में, आप ये देखिएगा, एक्स के साथ मल्टीप्लाई में है बॉस 24y, एक्स के साथ मल्टीप्लाई में है 24y, तो कोफिशिएंट हो जाएगा इसका 24y। ये हो गया भाई यहां पर मैच।
ऑल राइट, कितना आसान सा ये था। नेक्स्ट देखिए factors of five x y square, factors of five, ये एक टर्म है फाइव एक्स वाई स्क्वायर, किस किस के मल्टीप्लाई करके बनी है भाई, किस किस को मल्टीप्लाई करके बनी है, फाइव को, एक्स को, वाई को और वाई को। फाइव को, एक्स को, वाई को और वाई को मल्टीप्लाई करके ये बनी है बॉस। तो फैक्टर्स ये हो जाएंगे five x y and y, five x y and y हो गया भाई सी से मैच। कितना आसान सा ये क्वेश्चन, कॉन्सेप्ट्स अगर क्लियर हैं तो ये क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा आसान है। नेक्स्ट देखते हैं सम। सम जब भी पॉसिबल है जब लाइक टर्म्स हो, सम या फिर डिफरेंस जब भी पॉसिबल है जब लाइक टर्म्स हो। तो देखिए x square y square, x square y square, variable same, x y x y, variables की पावर सेम, एक्स की पावर टू यहाँ भी एक्स की पावर टू, वाई की पावर टू यहाँ भी वाई की पावर टू, मतलब एल्जेब्रिक फैक्टर सेम है। जब सेम एल्जेब्रिक फैक्टर होता है तो बॉस लाइक टर्म्स कहलाती हैं। लाइक टर्म्स होती हैं तभी हम ऐड या सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। अगर मैं nine x square y square को ऐड करूं two x square y square में तो नाइन और टू इलेवन, आंसर आएगा eleven x square y square, eleven x square y square ये रहा बॉस। ऑल राइट, ये हो गया मैच। चलिए देखते हैं नेक्स्ट, अगली बार मतलब अगले पार्ट में क्या है, ये देखिएगा fourth, minus two x square y square को ऐड करना है minus nine x square y square में। क्या ये लाइक टर्म्स हैं? एल्जेब्रिक फैक्टर सेम है, लाइक टर्म है। इन दोनों को ऐड करेंगे भाई, माइनस, इन दोनों को ऐड करते हैं जल्दी से। देखिए minus nine x square y square को सम करना है, minus nine x square y square को किसमें, minus two x square y square, भाई plus minus minus, minus nine x square y square plus minus minus, minus minus क्या हो जाएगा भाई, प्लस हो जाएगा, तो minus nine minus nine minus two minus eleven x square y square, x square y square, ये भाई कर देते हैं इसको match. I hope you understood this very well kids. तो जल्दी से इसको रब कर देते हैं स्टूडेंट्स, ये कर दिया भाई हमने इसको रब। ऑल राइट, इसको कर लो आप क्विकली नोट प्यारे बच्चों, आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा ये सारे concepts, factors, coefficients, sum, like terms, note it down quickly. All right kids, बढ़ते हैं आगे, देखते हैं नेक्स्ट पार्ट। ये रहा भाई next part, three a minus two b plus four a minus nine b. All right, thirteen a minus two a b minus two a plus b. चलिए भाई करते हैं सॉल्व, कोई बात नहीं, लेफ्ट साइड में भी कुछ लिखा हुआ है, राइट साइड में भी कुछ लिखा हुआ है, तो लेफ्ट साइड वाले को सॉल्व करते हैं। क्या है फर्स्ट पार्ट, फर्स्ट पार्ट देखिएगा ध्यान से, three a, three a minus two b plus plus four A minus nine B. Students बीच में लगा है प्लस, अगर बीच में प्लस लगा है या माइनस लगा है इसका मतलब इन दोनों एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन को प्लस लगा है तो ऐड कराया जा रहा है, माइनस लगाया तो सब्ट्रैक्ट कराया जा रहा है। एक एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन ये है, एक एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन ये है, दो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन को ऐड करना है। कैसे करेंगे भाई? लाइक टर्म्स में लाइक टर्म्स ऐड होगी, अंडरस्टूड? लाइक टर्म्स में लाइक टर्म्स ही ऐड हो सकती हैं, लाइक टर्म्स में लाइक टर्म ही सब्ट्रैक्ट हो सकती हैं। तो ये कॉन्सेप्ट है एडिशन ऑफ algebraic expressions का। तो पहला रूल, पहला स्टेप क्या है, नॉट रूल, पहला स्टेप क्या होगा? Group the like terms. Like terms का ग्रुप बनाओ, लाइक टर्म्स को पास पास रखो। तो देखिए three A four A A A same algebraic factor वाली टर्म को पास पास रखा हमने, थ्री ए फोर ए, और ये क्या है भाई माइनस टू बी, बीच में कुछ नहीं है तो प्लस लगा दो, माइनस टू बी और माइनस नाइन बी को हमने पास पास रखा भाई। थ्री ए और four A, group the like terms, group group, solve the groups. Step one group the like terms, step two solve the group. तो थ्री ए और फोर ए, चार पाँच छः सात लाइक टर्म्स, ये हो गया seven A, minus two B minus nine B, minus minus plus, sign आएगा माइनस का, नाइन और टू इलेवन बी, ये हो गया boss seven A minus eleven B, seven A minus eleven B, ये रहा भाई आंसर आपका। ऑल राइट, क्लियर है बिल्कुल, बहुत ज़्यादा आसान है ये। ये रहा आपका फाइनल आंसर। आंसर में लाइक टर्म्स नहीं होनी चाहिए, आंसर में अनलाइक टर्म्स होनी चाहिए, क्योंकि लाइक टर्म्स को हमने ग्रुप बना के पहले ही सॉल्व कर दिया है भाई। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट ये रहा बॉस आपके सामने, six A plus three A B minus two A bracket में A minus B. All right kids, all right, चलिए देखते हैं सेकंड। सिक्स ए, एक्चुअली ये थर्ड है, सिक्स ए है, thirteen A, thirteen A minus two A B minus two A plus B. All right, ये पूरा है बिग ब्रैकेट में, कोई बात नहीं। Thirteen A minus two A B minus two की मल्टीप्लाई ए प्लस बी से हो रही है, माइनस टू की मल्टीप्लाई जब ए से होगी तो minus two A, minus two की मल्टीप्लाई जब बी से होगी तो माइनस टू बी। अब ये क्वेश्चन बिल्कुल इसकी तरह हो गया है। क्या करेंगे? Group the like terms, thirteen A minus two A, group the like terms and solve the groups. ये ए बी और ये बी, ये ए, तो भाई ए वाली टर्म्स एक साथ, माइनस टू ए बी और माइनस टू ए बी बाद में। थर्टीन ए और टू ए माइनस हुआ थर्टीन ए में से, तो ये हो गया boss eleven A minus two A B minus two B. Right side देखिए, eleven A minus two A B minus B, आगे पीछे आप इसको आराम से कर सकते हैं। तो ये हो गया भाई इधर जाकर के मैच। ऑल राइट, तो मैं साइड हो रहा हूँ, आप इसको नोट करिएगा। उसके बाद नेक्स्ट टू पार्ट्स देख लेते हैं। ओके स्टूडेंट्स, बढ़ते हैं आगे, देखते हैं नेक्स्ट पार्ट्स। ये कर देता हूँ मैं रब। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट है भाई six A plus three A B, six A plus three A B minus two A और ब्रैकेट में लिखा हुआ है ए माइनस बी। बिल्कुल पिछले वाले क्वेश्चन की तरह है, six A plus three A B as it is, two A की मल्टीप्लाई माइनस टू ए की मल्टीप्लाई ए से होगी तो minus two A square, minus two A की मल्टीप्लाई माइनस बी से होगी तो minus minus plus two A B plus two A B. Like terms एक साथ, सिक्स ए के साथ कोई भी नहीं बना रहा पेयर लाइक का, थ्री ए बी और टू ए बी कितना हो गया boss, six A as it is, ये हो गया थ्री ए और two A five A B minus two A square. जी हाँ, अब देखते हैं राइट साइड, एक में है टू, एक में A minus two A plus five B plus six, minus two A plus five B plus six. आप क्या करेंगे बॉस, थर्टीन ए ये तो हो गया, six A plus A B minus two A square minus two A B minus two A B minus minus plus two A B, तो टू ए बी और three A B five A B, six A as it is minus two A square. अगर मैं यहाँ से ए कॉमन ले लूँ, देखिए ए कॉमन है यहाँ पर भी, अगर मैं यहाँ से ए कॉमन ले लूँ तो ये क्या बचेगा अंदर, अंदर बचेगा six plus five B minus two A, six plus का सिक्स प्लस का सिक्स, फाइव बी प्लस का फाइव बी प्लस का five B minus two A minus two A, A bracket के बाहर। तो ये बेटा यही है, इसको जल्दी से यहाँ पर कर देते हैं मैच। बात समझ में आ रही है? ये आगे पीछे करके लिखा हुआ है और कोई बात नहीं है। टू ए माइनस का है, टू ए माइनस का है, फाइव बी और सिक्स प्लस का है, फाइव बी और सिक्स प्लस का है, दैट्स इट. All right. और पूरे के बाहर में, बाहर ब्रैकेट के बाहर है टू, ब्रैकेट के बाहर है टू, ये हो गया इससे मैच। अब देखते हैं फोर्थ पार्ट। फोर्थ पार्ट है finding the value of algebraic expression वाले कॉन्सेप्ट पर डिपेंड। algebraic expression गिवन है, मैं इसको रब कर दे रहा हूं। algebraic expression भाई गिवन है, कहाँ है algebraic expression? algebraic expression ये रहा boss, six A square minus two a b, six a square minus two a b minus two b square. Algebraic expression given है और वेरिएबल्स की वैल्यू भी गिवन है। तो algebraic expression की वैल्यू अगर फाइंड करनी है तो उसके अंदर जो वेरिएबल्स गिवन है उनकी वैल्यू पुट कर दो। वेरिएबल ए और बी, ए की वैल्यू है वन और बॉस बी की वैल्यू है वन। ए की जगह पे वन पुट किया तो six into one square minus two into A की जगह पे वन, बी की जगह पे वन, टू इंटू बी की जगह पे वन स्क्वायर। ए की जगह पे वन, बी की जगह पे वन मैंने पुट किया, सिक्स वन का स्क्वायर वन, तो six into one, two into one into one two, two into one, one का square one. So six minus two minus two, six minus two minus two minus four, six minus four हो गया two. So it will match over here. All right, how easy it is. Just substitute the value of variables. So in this question, in this algebraic expressions, two variables are there, a and b, and values of a and b is also mentioned. So just substitute the value of a and b in the algebraic expression. You will get the value of the algebraic expression. You can see over here. Please note it down quickly. I hope you understood this very well. Note it down quickly, kids. All right, students. So match the column हमने कर लिए हैं. Let's move ahead. Let's see the fill in the blanks. Sum और difference of two like terms is, भाई दो लाइक टर्म्स हैं उनका सम या फिर दो लाइक टर्म्स का डिफरेंस क्या आएगा? सम और difference of two like term is, like term का सम और लाइक टर्म का डिफरेंस, दो लाइक टर्म्स हैं उनका सम उनका डिफरेंस क्या आएगा बॉस? भाई सपोज that दो लाइक टर्म है x और एक three x, correct, three x और x फोर एक्स, क्या आया बॉस? मोनोमियल। क्या आया? मोनोमियल आएगा। ऑल राइट, डिफरेंस करेंगे तो भी three x minus x two x, monomial आ जाएगा। ऑल राइट स्टूडेंट्स, चलिए देखते हैं next. In the formula area of circle pi r square, circle का एरिया फॉर्मूला है भाई pi r square. In the formula the numerical coefficient of expression, numerical coefficient pi r square का न्यूमेरिकल कोफिशिएंट क्या होगा जल्दी बताइए। पाई आर स्क्वायर, पाई की वैल्यू है boss twenty two upon seven r square. All right, तो न्यूमेरिकल कोफिशिएंट क्या होगा भाई? यही तो होगा, न्यूमेरिकल कोफिशिएंट twenty two upon seven होगा और twenty two upon seven boss pi है, तो न्यूमेरिकल कोफिशिएंट हो जाएगा बॉस पाई। बात समझ में आई? I hope you know very well about the value of pi. All right, और पिछले वाले चैप्टर में, जी हाँ, जो चैप्टर था हमारा पेरीमीटर एरिया, वहां पर बहुत ज़्यादा डिटेल में आपको पाई के बारे में बताया गया था, समझाया गया था स्टूडेंट्स। चलिए देखते हैं next, three a square b and minus seven b a square. यहाँ पर ए है, यहाँ पर ए है, पावर ए की टू, यहाँ पे पावर ए की टू।
बी है, बी है, बी की पावर वन, बी की पावर वन, मतलब कहने का ये हुआ दोनों ही टर्म में सेम एल्जेब्रिक फैक्टर हुआ, या हम कह सकते हैं same variables with same exponents, same variables with same exponents, या फिर हम कहेंगे सेम एल्जेब्रिक फैक्टर। इसका मतलब these are like terms. All right, A square B, यहाँ पर ए स्क्वायर बी नहीं है, ये ए स्क्वायर बी है, ये बी स्क्वायर ए है, ए और बी, ए और बी तो है, लेकिन उनके एक्सपोनेंट्स, लेकिन उनके एक्सपोनेंट सेम नहीं है, तो ये unlike terms. I hope you understood very well what are like terms and what are unlike terms. All right, बहुत इजी है ये, कॉन्सेप्चुअल वीडियोस बनी हुई हैं इन पर, नहीं देखी तो जाकर के देखिएगा। बेसिक ऑफ algebraic expression के नाम से वीडियो है और उसमें सब कुछ आपको पढ़ाया गया है। In the expression 2 pi r the algebraic expression is, L expression है 2 पाई आर, एक्सप्रेशन है 2 pi r, algebraic algebraic variable by 2 pi r, algebraic variable तो आर है बस। All right, algebraic variable is r. बात समझ में आ गई, r is the answer. All right, हो गया रिकॉल, बहुत बढ़िया करके आपको रिकॉल हो गए होंगे भाई सारे कॉन्सेप्ट्स, नोट कर लीजिएगा जल्दी से। ओके स्टूडेंट्स, बढ़ते हैं आगे, फिर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा है boss, the value of five upon two x square plus five at x equal to minus three, मतलब ये algebraic expression गिवन है, इस algebraic expression की वैल्यू निकालनी है और वेरिएबल की वैल्यू माइनस थ्री है। तो how to find the value of algebraic expression, you know very well, just substitute the value of variable in the algebraic expression to get the value of that algebraic expression. Students, आपने वीडियो देखी होगी, finding value of algebraic expression के नाम से वीडियो आई थी, नहीं देखी तो जाकर के देख लीजिएगा, और जिन लोगों ने देखी हुई है मुझे कमेंट करके बताइए। एक्स की जगह पे पुट कर रहा हूँ भाई माइनस थ्री, क्या आएगा इस algebraic expression की वैल्यू देख लेते हैं। फाइव अपॉन टू, एक्स की जगह पर पुट किया minus three square as it is plus five, five upon two minus three का स्क्वायर नाइन। आपको मैंने बताया था बच्चों, क्या बताया था, base negative power even, base negative power even तो आंसर पॉजिटिव, बेस नेगेटिव में पावर ऑड तो answer negative, base negative power even answer positive, base negative power odd answer negative. तो देखिए बेस नेगेटिव पावर टू, टू क्या है इवन नंबर, तो आंसर आएगा पॉजिटिव, थ्री का स्क्वायर नाइन, माइनस थ्री का स्क्वायर भी नाइन, थ्री का स्क्वायर भी नाइन, करेक्ट, प्लस फाइव।
Five nine ज़ा forty five upon two plus five. भाई सॉल्व कर लो, फ्रैक्शन में निकाल दो आंसर, या फिर भाई आंसर दे दो किसमें, आंसर दे दो डेसिमल में। ऑल राइट, एक्स की जगह पर माइनस थ्री पुट किया तो nine five forty five upon two, forty five upon two का मतलब twenty two point five plus five, twenty seven point five, twenty seven point five. All right students, I hope you understood this very well. In x to the power four, four is called the, four क्या कहलाएगा भाई? भाई a to the power b, तो b is called exponent and a is called base. All right, तो फोर क्या है? Exponent, power, exponent. All right students, I hope you understood this very well. All right, I hope you understood this very well. Clear है? चलिए भाई इसको थोड़ा रब कर देता हूं मैं। नेक्स्ट देखते हैं, in three x, three is called dash and x is called dash. Three क्या कहलाएगा भाई? थ्री क्या कहलाएगा? थ्री एक्स में three is called dash and x is called dash. Three is called coefficient and x is called, भाई थ्री कोफिशिएंट कह सकते हैं, थ्री को कह सकते हैं हम एक्स का कोफिशिएंट, एक्स को कह सकते हैं हम थ्री का कोफिशिएंट। ऑल राइट, और इसको हम न्यूमेरिकल कोफिशिएंट भी कह सकते हैं, इसको हम एल्जेब्रिक कोफिशिएंट भी कह सकते हैं। ऑल राइट स्टूडेंट्स, थ्री एक्स, ये थ्री एक्स है, थ्री को हम न्यूमेरिकल कोफिशिएंट कह सकते हैं। भाई जगह थोड़ी कम है, यहाँ लिख लो आप न्यूमेरिकल कोफिशिएंट, न्यूमेरिकल कोएफिशिएंट, और यहाँ पर एल्जेब्रिक कोएफिशिएंट या फिर लिटरल कोएफिशिएंट, लिटरल भी कह सकते हो भाई, literal coefficient. The sum of 2xy minus 6xy square and 3xy plus 5xy square is, इन दोनों algebraic expression को ऐड करना है, इन दोनों को। तो इसको मैं रब कर देता हूं, राइट साइड में भाई ऐड करूंगा। और you know very well how to add algebraic expressions, just group the like terms and solve the groups. पहला step group the like terms. तो देखते हैं, पहले मैं नोट कर लेता हूं भाई किन किन को ऐड करना है। Two x y minus six x y square, two x y minus six x y square plus three x y plus five Five x y square. Group the like terms, तो टू एक्स वाई के साथ भाई पेयर बनेगा थ्री एक्स वाई का, and five x y square के साथ पेयर बनेगा भाई माइनस सिक्स वाई स्क्वायर का। Group the like terms, like terms, like terms, solve them. Three और two five x y, five minus six minus one, minus one को आप लिखो या मत लिखो, फाइव एक्स वाई स्क्वायर। तो भाई आंसर आ गया हमारा five x y minus x y square, five x y minus x y square. I hope you understood this very well. बहुत आसानी से आपको ये समझ में आ गया होगा। सिंपली हमने बस ऐड किया है, दैट्स इट। और ऐड करने के रूल्स आपको पता है। Like terms in the expression n, n plus one plus six n minus one are. भाई पहले देखना पड़ेगा, n, n plus one plus six, simplify करो इसको। Like terms n square plus n, n square plus n plus six n minus six. Like terms, like terms boss, ये रही एन सॉरी एन और six n. Like terms are n and six n, क्योंकि ये दोनों सॉल्व हो जाएगा आगे जब सॉल्व करेंगे तो। बात समझ में आ गई। I hope you understood this very well. बहुत बढ़िया आपको ये समझ में आ गया होगा प्यारे बच्चों। ऑल राइट, नोट कर लीजिएगा quickly kids. All right students, सारे क्वेश्चंस बहुत बढ़िया करके समझ में आ रहे होंगे, बहुत बढ़िया करके रिकॉल हो रहा होगा, बहुत बढ़िया करके स्टूडेंट्स आपके समझ में ये आ रहे होंगे प्यारे बच्चों। X plus y plus z is an expression which is neither monomial nor x plus y plus z। ये क्या है? ट्राइनोमियल है। ट्राइनोमियल है क्योंकि तीन अनलाइक टर्म्स हैं। जब ये ट्राइनोमियल है तो ये ना तो मोनोमियल होगा और ना ही बाइनोमियल होगा। भाई जब ट्राइनोमियल है तो मोनोमियल बाइनोमियल कैसे हो जाएगा? तो ये लिखा है ना तो मोनोमियल और ना तो बाइनोमियल, हमने पुट कर दिया। बहुत बढ़िया। Speed of car is 55 kilometre per hour, the distance covered by Y R, the distance covered by Y R is, ध्यान से देखो, स्पीड है 55 किलोमीटर पर आवर, एक घंटे में 55 किलोमीटर जा रही है, तो वाई घंटे में कितना जाएगा? एक घंटे में 55, तो दो घंटे में दो इंटू पचपन, तीन घंटे में तीन इंटू पचपन, तो वाई घंटे में वाई इंटू पचपन किलोमीटर। मतलब आंसर फाइनल अगर हम बात करें तो फाइनल आंसर 55 Y kilometre. Speed का मतलब है पर आवर लिखा है ना, 55 किलोमीटर पर आवर, एक घंटे में 55, दो घंटे में दो इंटू पचपन, तीन घंटे में तीन मल्टीप्लाई बाई पचपन, वाई घंटे में वाई मल्टीप्लाई बाई पचपन, वाई इंटू पचपन मतलब पचपन वाई किलोमीटर, दैट्स इट, पचपन वाई किलोमीटर। बात समझ में आ गई, पचपन वाई किलोमीटर डिस्टेंस पूछा है। Minus A minus B minus C same as minus A minus, देखिए minus A as it is, all right, ये वाला minus as it is, all right, लग गया ब्रैकेट, ब्रैकेट के बाहर है माइनस, तो ये बी माइनस सी हो जाएगा बी प्लस सी। चेक कर लो, जब आप ब्रैकेट को ऑन करोगे ब्रैकेट के बाहर क्या है भाई माइनस, ब्रैकेट को जब खोलोगे ब्रैकेट के बाहर माइनस है, ब्रैकेट में जितनी भी टर्म है सबके साइन चेंज होंगे क्योंकि ये पूरा ब्रैकेट माइनस हो रहा है, पूरा ब्रैकेट माइनस हो रहा है तो बी भी माइनस होगा और सी भी माइनस होगा। इसका मतलब minus A minus B minus C, minus A minus B minus C same ऐसा ही हो जाएगा, है ना आसान। आई होप आपको समझ में आ रहे होंगे भाई सारे क्वेश्चंस। बेहतरीन कहता हूं बिल्कुल इनको, इन क्वेश्चन को मैं कहता हूं बेहतरीन तरीका है भाई प्रैक्टिस करने का, रिवाइज करने का बेहतरीन तरीका है, रिकॉल करने का कॉन्सेप्ट बेहतरीन तरीका है। मेरे साथ एमसीक्यू एमआईक्यूज करो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। If x square y plus two y square plus three subtracted from three x square plus two y square plus five, then coefficient of y in the result. भाई अगर ये पूरा सब्ट्रैक्ट होगा इस पूरे में से तो जो आंसर आएगा उसमें y का कोफिशिएंट क्या होगा? तो भाई एक तरीका तो यह है कि आप पूरा सब्ट्रैक्ट करो, एक तरीका तो यह है कि आप पूरा सब्ट्रैक्ट करो, इसको इसमें से सब्ट्रैक्ट करो, group the like terms, solve the groups करके। और एक तरीका यह है कि आप सिर्फ y वाले जो y टर्म वाले जो y वेरिएबल वाले जो टर्म्स हैं उनको सब्ट्रैक्ट करो, क्योंकि हमें आंसर कोफिशिएंट चाहिए y का। तो भाई देखिए y का कोफिशिएंट कहां पर है, y का कोफिशिएंट यहां पर तो नहीं है कोई भी y, यहां पर y है नहीं, यहां पर y, यहां पर भी नहीं है y, बहुत बढ़िया। कोफिशिएंट ऑफ y तो two x square y like terms भी नहीं है, x square y x square y ये माइनस हो जाएगा, टू वाई स्क्वायर में टू वाई स्क्वायर माइनस हो जाएगा, फाइव में से थ्री माइनस हो जाएगा, बहुत बढ़िया। कोफिशिएंट ऑफ y, y तो है ही नहीं, कोफिशिएंट ऑफ y हो जाएगा जीरो। आप सॉल्व करोगे जब तो आंसर में y आएगा ही नहीं, आंसर में y नहीं है तो y का coefficient zero, y can be written as y into zero, all right, क्योंकि y है ही नहीं, y इंटू जीरो का मतलब जीरो। बात समझ में आई, क्योंकि y है ही नहीं। All right students, I hope ये समझ में आ गया होगा। आप इसको सॉल्व करिएगा, होमवर्क है मेरी साइड से, इसको सॉल्व करिएगा। सॉल्व करने के बाद जो रिजल्ट आता है उसमें देखिए y का कोफिशिएंट क्या है, y इसमें होगा ही नहीं, y नहीं है तो y का coefficient zero. That's it, note it down quickly kids.
ओके स्टूडेंट्स, तो फिलअप्स हो गए हैं कंप्लीट। बढ़ते हैं आगे, देखते हैं शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस। कुछ क्वेश्चंस सॉल्व करते हैं जिनके आंसर बहुत शॉर्ट शॉर्ट होते हैं। चलिए भाई करते हैं कुछ आसान आसान से क्वेश्चंस को solve students. Question third, classify the following as monomials and binomials. Monomial मतलब एक टर्म, बाइनोमियल मतलब टू टर्म्स नहीं, टू अनलाइक टर्म्स। जी हाँ, तो भाई नाम बताना है बस इनका। तो देखते हैं भाई, एक टर्म और दो टर्म दोनों अनलाइक हैं। टू अनलाइक टर्म्स का मतलब ये हो जाएगा बाइनोमियल। ऑल राइट, कैसे करेंगे सॉल्व? चलिए सॉल्यूशन देखते हैं कैसे करेंगे। A part two x square minus five, आप लिखेंगे since it consist of, it consist of two unlike terms, two unlike terms, therefore it is binomial. बिल्कुल इस वाले मेथड को फॉलो करेंगे, इस वाले प्रेजेंटेशन को फॉलो करेंगे। ऑल राइट, आ रहा है समझ में? क्योंकि इसमें दो अनलाइक टर्म्स हैं इसलिए ये बाइनोमियल है, दैट्स इट। चलिए नेक्स्ट पार्ट देखते हैं। एक ही टर्म है भाई, एक ही टर्म है। ऑल राइट भाई, मल्टीप्लाई हो रहा है three upon twenty two x Y Z का मल्टीप्लाई होने के बाद जो प्रोडक्ट आता है उसको एक टर्म कहते हैं। Term is the product. All right, तो एक टर्म है, क्या हो जाएगा भाई? Since it consist of one term therefore it is monomial, therefore it is monomial. All right, इसको देखिए, वन टर्म सेकंड टर्म, एक टर्म है टू एक्स स्क्वायर, दूसरी टर्म है minus seven x. Since it consist of, since it consists of two unlike terms, therefore it is binomial. All right, therefore it is binomial. बात समझ में आ रही है भाई? बाइनोमियल ट्राइनोमियल के लिए, बाइनोमियल ट्राइनोमियल के लिए यहाँ पर two unlike, three unlike, unlike आएगा, और monomial it consist of one term. बात समझ में आ रही है? क्लियर है? कर लेंगे अपना आप, बिल्कुल ऐसे ही आपको अपने आप करने हैं दोनों parts. This is homework from my end. All right, जब आप ये सॉल्व करेंगे बिल्कुल इस तरह से ही आपको सॉल्व करना है, जैसे कि मैंने ए पार्ट किया, ऐसे ही आपको बी पार्ट और सी पार्ट करना है, और करने के बाद मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना है students. Note it down. All right kids, बढ़ते हैं आगे, देखते हैं next question, question fourth. Classify the following as binomials and trinomials. All right, इस बार हम शॉर्ट में नहीं कर रहे हैं भाई, इस बार हम प्रॉपर ही करेंगे। ए पार्ट क्या गिवन है भाई? Given algebraic expression is three x square minus two, एक टर्म और माइनस टू दूसरी term, three x square one term, minus two another term, two terms are there, two terms are there, एक थ्री एक्स स्क्वायर दूसरी माइनस टू। क्या करेंगे भाई, since it consist of, it consist of two terms, two terms नहीं टू अनलाइक टर्म्स, ये गलती भाई हो जाती है अक्सर, टू टर्म्स नहीं two unlike terms, two unlike terms, दो अनलाइक टर्म हैं, therefore three x square minus two is binomial, binomial. All right, second part, B part देखिए, एक टर्म है थ्री एक्स क्यूब, दूसरी टर्म है प्लस थ्री एक्स स्क्वायर, तीसरी टर्म है सिक्स या फिर प्लस सिक्स। तीनों के तीनों आप देखिए एक्स क्यूब, एक्स स्क्वायर और सिक्स, ये कांस्टेंट है, तीनों के तीनों अनलाइक टर्म्स हैं। तो ये बी पार्ट में हम कैसे करेंगे, ध्यान से देखिए। आप गिवन algebraic expression करके भी लिख सकते हो, गिवन करके भी लिख सकते हो। Four x cube plus three x square, four x cube plus three x square plus six, four x cube plus three x square plus six, given ये है, since it consist of, since it consist of three unlike terms, three unlike terms, all right, therefore it is, तीन अनलाइक टर्म्स है, it is trinomial, trinomial. मुझे जल्दी से बताइए अगले वाले का नाम क्या होगा, इस वाली टर्म का नाम क्या होगा, बाइनोमियल या फिर ट्राइनोमियल। जल्दी से आपको बताना है भाई, इसका नाम बाइनोमियल होगा या ट्राइनोमियल होगा, मुझे कमेंट करके बताना। ऑल राइट भाई, जिनको आता है वो कमेंट करें, जिनको कंफ्यूजन है देखें स्क्रीन पर। एक टर्म है सिक्स एक्स स्क्वायर, दूसरी टर्म है माइनस थ्री एक्स और तीसरी टर्म है one. X square algebraic factor x square, यहाँ पर एक्स और यहाँ पर कुछ है ही नहीं, मतलब तीनों अलग अलग हैं, मतलब ये तीनों अनलाइक टर्म्स हैं। तो भाई सी पार्ट क्या हो जाएगा, since it consist of three unlike terms it is trinomial. बस ये यहाँ पर चेंज कर दीजिएगा, आंसर आ जाएगा ट्राइनोमियल। यहाँ पर चेंज कर दीजिएगा, यहाँ पर सी लिख करके इसको चेंज कर दीजिएगा, आंसर आ जाएगा। आसान सा ये क्वेश्चन नोट कर लीजिएगा, quickly kids. All right students, बढ़ते हैं आगे, देखते हैं नेक्स्ट, देखते हैं next question. Write the algebraic expression of 5 subtracted from y cube. 5 subtracted from y cube. Y cube, y cube, y cube का मतलब y की पावर 3। Y cube में से सब्ट्रैक्ट होगा क्या? 5, मतलब y cube minus five. Answer समझ में आया? कितना आसान है भाई, डायरेक्ट आंसर, डायरेक्ट आंसर देखिएगा, बहुत सिंपल है भाई। 5 subtracted from, from y cube, y subtracted, 5 subtracted from y cube, 5 subtracted from y cube, y cube minus 5, answer, that's it. How easy it is, बहुत ज़्यादा आसान है भाई, बहुत ज़्यादा आसान है। ऑल राइट, मैथमेटिकल लैंग्वेज बना दी हमने, एल्जेब्रिक लैंग्वेज गिवन थी, that's it. All right, note कर लीजिएगा जल्दी से स्टूडेंट्स। वर्बल लैंग्वेज से हमने मैथमेटिकल लैंग्वेज बना दी भाई। चलिए बढ़ते हैं आगे। If x, it x equal to 1, y equal to 1, z equal to minus 2, ये इफ है भाई। If x equal to 1, अगर x 1 है, y भी 1 है, z minus 2 है, then what will be the value of expression? इस एक्सप्रेशन की वैल्यू क्या होगी? देखिए भाई, ये क्वेश्चन बेस्ड है value of an algebraic expression पर। वीडियो आई थी, वीडियो का नाम था finding and finding the value of an algebraic expression, जहां पर algebraic expression दिया हुआ होता है, वेरिएबल्स की वैल्यू गिवन होती है, बस आपको वेरिएबल्स की वैल्यू algebraic expression के अंदर पुट करनी है, सॉल्व करना है, आंसर आ जाएगा algebraic expression का। तो भाई given, given algebraic expression is, given algebraic expression, given algebraic expression is, given algebraic expression is x cube plus y cube plus z cube minus 3 x y z. Algebraic expression given था। और क्या गिवन था बॉस? X की वैल्यू, y की वैल्यू, z की वैल्यू। अब देखिए इसमें कितने एल्जेब्रिक, इस, इस algebraic expression में कितने वेरिएबल्स हैं, x, y और z। X की, y की, z की तीनों की वैल्यूज गिवन है, तो हम बस पुट करेंगे भाई। क्या करेंगे हम? पुट करेंगे। ऑन पुटिंग, ऑन सब्स्टिट्यूटिंग या फिर put x equal to 1, y equal to 1, z equal to minus 2 in, in x cube plus y cube plus z cube minus 3 x y z. भाई z थोड़ा हिसाब से बनाना, मतलब ये z लगना चाहिए z जैसा, z लगना चाहिए z जैसा, वरना, वरना आप कंफ्यूज हो जाओगे 2 में और z में, क्वेश्चन हो जाएगा गलत। तो भाई अब हमें वैल्यू पुट करनी है, X cube plus y cube plus z cube minus three x y z में इसमें वैल्यू पुट करनी है एक्स की, वाई की और जेड की। चलिए बॉस, एक्स की, वाई की और जेड की वैल्यूज पुट कर देते हैं। एक्स क्यूब, एक्स की value one, one cube plus y cube, y की वैल्यू भी one, one cube plus z, z की value minus two cube, minus two का cube minus three into x into y into z. All right, x y z की वैल्यू सब्सटीट्यूट की, कुछ नहीं किया, एक्स की, वाई की, जेड की वैल्यू पुट करी, दैट्स इट। वन का क्यूब वन, वन का क्यूब वन, माइनस टू क्यूब। देखिए बेस आपको मैंने बताया था पहले भी, base negative power even, base negative power even तो आंसर पॉजिटिव, और पावर अगर ऑड तो आंसर नेगेटिव। तो one cube plus one cube plus minus two cube minus three into one into one. All right, तो वन क्यूब वन क्यूब का वन वन माइनस टू का क्यूब, तो टू का क्यूब कर दो भाई eight, base negative power, power क्या है ऑड, तो ये माइनस का एट। बात समझ में आई? तो ये माइनस का eight minus three into one into one three, three की मल्टीप्लाई टू से six, minus minus plus plus six, ये बात समझ में आई, प्लस सिक्स, ये माइनस ये माइनस, तो minus minus plus, one plus one two, one plus one two और six eight, one plus one two, two और six eight, eight minus eight plus minus minus, plus minus minus, eight minus eight zero. Answer आ गया बॉस जीरो, आंसर आ गया जीरो। बात समझ में आ गई? I hope you understood this very well. Answer आ चुका है भाई जीरो। नोट कर लीजिएगा जल्दी से स्टूडेंट्स। कुछ नहीं किया हमने, एक्स वाई जेड की वैल्यूज सब्सटीट्यूट की, दैट्स इट। ऑल राइट, चलिए बॉस बढ़ते हैं आगे, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा स्क्रीन पर। Write the coefficient of x. X का कोएफिशिएंट, पहले टर्म आइडेंटिफाई करो जिसमें एक्स है, एक्स के साथ जो भी मल्टीप्लाई में होगा वो एक्स का कोएफिशिएंट। तो भाई एक्स का कोएफिशिएंट क्या होगा, क्या गिवन है, three x minus four y. Coefficient जल्दी बताइए, coefficient, coefficient of x, x का कोएफिशिएंट एक्स के साथ में मल्टीप्लाई, भाई x containing term, term identify करिए जिसमें एक्स है, ये है, एक्स के साथ में क्या है, थ्री है, एक्स के साथ में क्या है बॉस, थ्री है। All right, coefficient of x is three, coefficient of x is three. बात समझ में आ रही है? एक्स का कोएफिशिएंट हो गया बॉस थ्री। क्लियर है बिल्कुल? I hope you understood this very well. Next देखिए भाई बी पार्ट, Four x y square minus three y cube, x containing term यहां पर x है, तो कोएफिशिएंट ऑफ x, x के साथ देखिए मल्टीप्लाई में क्या है, कोएफिशिएंट ऑफ x, x के साथ मल्टीप्लाई में फोर वाई स्क्वायर, तो four y square. All right, आसान सा बढ़िया सा ये क्वेश्चन नोट कर लीजिएगा जल्दी से students, note it down quickly. Okay kids, बढ़ते हैं आगे, देखते हैं next question. Next question boss ये रहा स्क्रीन पर। Write the coefficient of y in four x y, y containing term ये रही, तो coefficient of y, coefficient of y, y के साथ क्या है मल्टीप्लाई में, कोएफिशिएंट ऑफ y, y के साथ मल्टीप्लाई में देखिए क्या है, y की टर्म ये रही, y के साथ मल्टीप्लाई में है फोर एक्स, तो फोर एक्स आ गया कोएफिशिएंट y का। बी पार्ट का आंसर जल्दी बताइएगा मुझे, four x square y minus six x, coefficient of, coefficient of y is, y के साथ मल्टीप्लाई में है, y वाली टर्म ये रही four x square, four x square. आसान सा ये क्वेश्चन, बहुत ज़्यादा आसान सा क्वेश्चन है। कोएफिशिएंट मतलब साथ में जो मल्टीप्लाई में होता है उसको कहते हैं coefficient. All right kids, note it down quickly. Okay, बढ़ते हैं आगे, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये रहा भाई next question, identify the numerical coefficient of term other than constant. बहुत शानदार क्वेश्चन, आपको आइडेंटिफाई करना है numerical coefficient, numerical coefficient other than constant, constant के अलावा numerical coefficient. Given algebraic expression, given algebraic expression, given algebraic expression is, given algebraic expression is 6 minus 7 m square. आपको क्या आइडेंटिफाई करना है, numerical coefficient, numerical coefficient identify करना है अदर देन कांस्टेंट, कांस्टेंट के अलावा। तो भाई कांस्टेंट के अलावा टर्म कौन सी है, कांस्टेंट के अलावा टर्म्स ये है। तो पहले आपको टर्म आइडेंटिफाई करनी है कांस्टेंट के अलावा, terms other than constant. Term एक ही है तो एस नहीं आएगा यहां पर, term other than constant, term other than constant, constant के अलावा टर्म कौन, कौन सी है भाई, कांस्टेंट के अलावा माइनस सेवन एम स्क्वायर। अब इसके अंदर आपको फाइंड करना है numerical coefficient, therefore numerical coefficient, numerical coefficient of, numerical coefficient of minus seven m square is minus seven. Numerical number वाला कोएफिशिएंट माइनस सेवन। ऑल राइट, बात समझ में आ गई। एल्जेब्रिक कोएफिशिएंट कौन सा हो जाता है? Algebraic m square, numerical minus seven. All right, आसान सा बढ़िया सा ये क्वेश्चन नोट कर लीजिएगा क्विकली किड्स, जल्दी से इसको नोट कर लो। ऑल राइट स्टूडेंट्स, बढ़ते हैं आगे, देखते हैं टेंथ क्वेश्चन। ये रहा boss, write the following into algebraic expression. Algebraic expression में लिखना है x cube plus two times y square. X cube का मतलब, एक्स क्यूब का मतलब ये, प्लस का मतलब addition operator, two times, two times का मतलब two multiply y square, y square का मतलब two multiply y square. All right, कितना आसान है भाई, ब्रेक डाउन किया, आराम से सॉल्व किया। चलिए इसका आंसर हो जाएगा boss, required algebraic expression is, algebraic expression, algebraic expression x cube plus two, x cube plus two times मतलब टू मल्टीप्लाई वाई स्क्वायर, ये हुआ x square plus two y square. मैंने लिखा है आई ई, इसकी फुल फॉर्म बताइए मुझे कमेंट सेक्शन में। आई ई की फुल फॉर्म आपको कमेंट सेक्शन में बतानी है बच्चों, आई ई की फुल फॉर्म क्या होती है। All right, tell me in the comment section. I know आपको पता होगा, मुझे पूरा भरोसा है, कोई ना कोई इसका आंसर जरूर देगा भाई। एक्स क्यूब, एक्स क्यूब है भैया, मैंने स्क्वायर कर दिया, ठीक करो इसे। X cube plus two times y square, जी एक्स क्यूब, एक्स की पावर थ्री, अब ठीक है। बी पार्ट देखते हैं भाई, B part, x cube minus three times x square, x cube minus three times x square, x cube plus two times y square, x cube plus two times y square, x cube minus three times x square, that's it. All right, आसान सा ही क्वेश्चन नोट कर लीजिएगा जल्दी से किड्स। ऑल राइट स्टूडेंट्स, बढ़ते हैं आगे, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा boss, write the like terms in the expression. Like terms, देखिए भाई, लाइक टर्म्स, लाइक टर्म्स का मतलब, लाइक टर्म्स का मतलब ऐसी टर्म्स जिसमें सेम एल्जेब्रिक फैक्टर होता है। तो भाई लाइक टर्म्स के पेयर बनने वाले हैं। Four x square y z, x square y z, कहां पर focus? X square y z पर। अब देखिए ऐसी टर्म जिसमें एक्स स्क्वायर वाई जेड हो algebraic factor, x square y z, x square y z यहाँ नहीं है, एक्स स्क्वायर वाई जेड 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 यहाँ भी नहीं है, एक्स स्क्वायर वाई जेड यहाँ भी नहीं है, वाई स्क्वायर जेड यहाँ पर है, एक्स स्क्वायर वाई जेड भाई कहीं नहीं दिख रही, एक्स स्क्वायर वाई जेड कहीं नहीं है। तो ये लाइक पेयर बना ही नहीं रहा किसी के साथ। देखते हैं next, x y square z, focus करो एक्स वाई स्क्वायर जेड पर, x y square z, x y square z ये नहीं है, एक्स वाई स्क्वायर जेड ये नहीं है, x y square z, x y square z ये भी नहीं है, एक्स वाई स्क्वायर जेड ये रहा भाई। तो seven x y square z and minus fifteen x y square z, ये दोनों भाई इंक्लूड हो गए हैं, ये इंक्लूड हो गया और ये इंक्लूड हो गया। दूसरा देखते हैं भाई, X Y Z, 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 X Y Z नहीं है, ये भी लाइक नहीं बना रहा भाई किसी के साथ। नेक्स्ट देखते हैं भाई, X square Y Z square, X square Y Z square, X square Y Z square, ना भैया ये भी किसी के साथ लाइक नहीं बना रहा है। और देखते हैं X Y Z square, X Y Z square, X Y Z square, X Y Z square, X X Y Z square, X Y X Y X Y Z square, ये भी नहीं बना रहा भाई। All right, Z X Y square, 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 ये बना रहा है बस। Ten Z X Y square and thirteen Y square X Z, X X power one one, Y Y power two two, Z Z power one one, same algebraic factor, same algebraic factor, X Y square Z, X Y square Z, Z X Y square, Z X Y square, ये एक्स स्क्वायर वाई जेड, ये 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 नहीं बना रहा है भाई। एक दो तीन चार, एक बार फिर से देख लेते हैं। एक्स स्क्वायर वाई जेड नहीं जी, एक्स वाई जेड नहीं जी, एक्स स्क्वायर जेड स्क्वायर नहीं जी, एक्स वाई जेड स्क्वायर नहीं जी। बस यही लाइक टर्म्स बन रही है भाई, एक पेयर ये और एक पेयर ये। I hope आपको समझ में आ गया होगा। बहुत ध्यान से करना होता है भाई इनको, इसलिए मैंने अलग अलग कलर्स का यूज़ करके किया है। बहुत ध्यान से आपको इनको करना है, कभी कभी टर्म मिस हो जाती है। नोट कर लीजिएगा जल्दी से स्टूडेंट्स।
ऑल राइट किड्स, बढ़ते हैं आगे, देखते हैं एक और क्वेश्चन। ये रहा भाई क्वेश्चन स्क्रीन पर। Write the algebraic expression if age of father is thrice the age of his son. Age of his son, son की एज से कंपेयर किया गया है फादर की एज को। Algebraic expression बताना है, बस सिर्फ algebraic expressions बताना है। Age of father is thrice the age of his son. Father की एज अपने बेटे की एज से तीन गुना है। थ्राइस मतलब थ्री टाइम्स। फादर की एज सन की एज से थ्राइस है, थ्री टाइम्स है, तीन गुना है। ऑल राइट, थ्री टाइम्स है, तीन गुना है। I hope आपके समझ में आ रहा होगा क्या करना है इसका। देखिए भाई, फादर की एज को कंपेयर किया गया है सन की एज से, तो सन की एज को लेट करना पड़ेगा। Let the age of son, let the age of son be x years. Son की एज मैंने एक्स ईयर्स मान ली है, सन की एज मैंने एक्स ईयर्स मान ली है। All right, all right students, चलिए अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, क्वेश्चन के according father's age, father's age thrice the age of son, thrice the age of son means three times the age of son, thrice son's age. बात समझ में आई? थ्राइस मतलब तीन गुना। सन की एज हमने मानी एक्स, थ्री इंटू एक्स, तो three x years, three x years. क्या पूछा गया? Write the algebraic expression. Therefore required algebraic expression, required algebraic expression, required algebraic expression is 3x years. All right, 3x, 3x आएगा वैसे तो। All right students, I hope you understood this very well. 3 times कहा गया था। इस तरह के बहुत सारे क्वेश्चंस आपको देखने को मिल सकते हैं। और स्टूडेंट्स ये क्वेश्चंस हमने पढ़े थे पहले भी सिंपल इक्वेशंस वाले चैप्टर में। ऑल राइट, नोट कर लीजिएगा क्विकली स्टूडेंट्स। ओके स्टूडेंट्स, तो ये था हमारा last question, most important questions part 2 हो गया है। ये था बॉस पार्ट 2। पार्ट 2 में हमने करें मैचिंग, फिलअप्स और very short answer type questions. All right, part 1 हमने पहले पढ़ लिया है। पार्ट 1 में हमने किया है स्टूडेंट्स मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस और true false. Students part 1 part 2 हो गया है। पार्ट 3 में होंगे short answer type questions, part 4 में होगा लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस। और students let me tell you, इस चैप्टर के सारे के सारे कॉन्सेप्ट्स मैंने आपको पढ़ा दिए हैं। सबसे पहली वीडियो आई थी भाई चैप्टर ओवरव्यू, जहां पर आपको बताया था क्या क्या हम पढ़ने वाले हैं। पार्ट Video 2 में आपको बताया था भाई basics of algebraic expression, basics of algebraic expression, जहां पर आपको बताया गया था algebraic expression क्या होता है, वेरिएबल्स क्या होते हैं, कांस्टेंट क्या होते हैं, मैथमेटिकल ऑपरेटर क्या होते हैं, इन सबसे मिलकर के बनता है algebraic expression. फिर आपको बताया था, बताया गया था बॉस algebraic expression ब्रेक डाउन किया गया था, मतलब टर्म्स क्या होती हैं, कॉन्स्टेंट्स, कोफिशिएंट्स क्या होते हैं और फैक्टर्स क्या होते हैं। ट्री डायग्राम के साथ बहुत सारे क्वेश्चंस कराए गए थे। और फिर आपको बताया था like terms, unlike terms, and then आपको बताया गया था भाई उसी वाली वीडियो में बेसिक ऑफ algebraic expression वाली वीडियो में टाइप्स ऑफ टर्म्स, जहां हमने पढ़ा था monomial, binomial, classification of terms, I mean to say binomial, trinomial, polynomial. All right, after that video आई थी भाई पहली एक्सरसाइज पर, जहां पर दो पार्ट में हमने सारे क्वेश्चंस किए थे, बहुत सारे पार्ट्स थे, सारे पार्ट मैंने आपको पेन से कराए थे भाई स्क्रीन पर फुल प्रेजेंटेशन के साथ। उसके बाद भाई वीडियो आई थी एक value of an algebraic expression, finding value of an algebraic expression, algebraic expression की वैल्यू कैसे फाइंड करते हैं, वैल्यूज गिवन होती है, पुट करनी होती है वेरिएबल्स ही, आपको algebraic expression की वैल्यू मिल जाती है। उसके बाद भाई आपको कराए गए थे उस एक्सरसाइज, उस वाली वीडियो पर जो डिपेंड एक्सरसाइज थी, एक्सरसाइज 2 के सारे क्वेश्चंस दो पार्ट में सारे क्वेश्चंस आपको कराए गए थे। एंड then फिर भाई पढ़ाया गया था क्या, उसके बाद पढ़ाया गया था मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। अब चल रहे हैं M I Qs, M I Qs पूरा होने के बाद उसका आ जाएगा वन शॉट रिवीजन, फिर quick revision. All right students, इस तरह से पूरा चैप्टर हमारा प्लान हो गया है, कंप्लीट हो जाएगा भाई। तो स्टूडेंट्स ये हो गया हमारा कंप्लीट, पार्ट 2 कंप्लीट हुआ। इसके बाद हम करेंगे पार्ट 3। I hope आपको सारे क्वेश्चन समझ में आए होंगे, जो मैंने होमवर्क दिया है उनको कर लेना ध्यान से। ओके स्टूडेंट्स, तो now let me tell you about Magnet Brains. Magnet Brains भाई अकेला इकलौता ऐसा प्लेटफॉर्म जो प्रोवाइड करा रहा है हाई क्वालिटी एजुकेशन। यहाँ पर आपको किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ तक सारी क्लासेस के सारे सब्जेक्ट कोर्सेज सेट मिल जाते हैं बिल्कुल फ्री में। आपको भाई सारी क्लासेस के सारे सब्जेक्ट कोर्सेज सेट मिल जाते हैं फ्री में। हर कोर्स सेट में आपको मिलेगा ncert question, conceptual videos, daily practice problems, multiple choice questions, most important questions, quick revision videos. जी हाँ, क्विक रिवीजन वीडियोस 15-15 मिनट में पूरा पूरा चैप्टर रिवाइज कराए हुए हैं। जी हाँ, पूरा चैप्टर, कोई भी कॉन्सेप्ट मिस नहीं होगा, कोई भी कॉन्सेप्ट मिस नहीं होगा और 15 मिनट में सब कुछ करा दिया जाएगा। और वन शॉट रिवीजन और इन सब के साथ साथ लाइव सेशंस आपको मिल जाते हैं। लाइव सेशंस आपको मिल जाते हैं बिल्कुल फ्री में, जहां पर आप रियल टाइम में रियल टीचर से अपने डाउट्स डिस्कस कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। लाइव क्लासेस आपको मिलती हैं। ये सब चीज़ अवेलेबल है CBSE board Hindi medium, CBSE board English medium, UP board, Bihar board, MP board के लिए। और ये सब कुछ आपको मिल जाएगा हमारी वेबसाइट www.magnetbrains.com। हमारी ऐप सेम नेम से ऐप है प्ले स्टोर पर। ये रहा भाई इंटरफेस, देखिए कितना शानदार इंटरफेस है, डाउनलोड कर लीजिएगा, प्ले स्टोर पर आपको मिल जाएगी मैग्नेट ब्रेन के नाम से। और हमारी यूट्यूब चैनल पर भाई सब कुछ मिलेगा, प्लेलिस्ट बनी हुई है, बहुत बढ़िया करके डिज़ाइन किया हुआ है प्लेलिस्ट को, आप देख सकते हैं जा करके। ओके, हर सब्जेक्ट आपको वहाँ पर मिल जाएगा as a course. Okay kids, students, ये सब चीज़ें अवेलेबल हैं CBSE board Hindi medium, Bihar board, MP board, UP board के लिए और CBSE English medium, Hindi medium के लिए। हिंदी मीडियम का अपना एक और चैनल है बॉस, जी हाँ, हिंदी मीडियम का अपना एक और चैनल है, नाम है magnet brain Hindi medium. Search करिएगा और अपने जानने वालों को शेयर करिएगा जो हिंदी मीडियम में पढ़ते हैं, और कह दीजिएगा Magnet Brains खड़ा है अब तुम्हारे साथ भी बच्चों। ओके स्टूडेंट्स, और यहाँ पर स्कूल एजुकेशन के साथ साथ spoken English course, C U E T, N T S C olympiad जैसे कोर्सेज की तैयारी हम लोग कराते हैं भाई। ऐसे एग्जाम्स की प्रिपरेशन हम लोग कराते हैं free of cost. Okay students, I hope you understood this very well. Channel को सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोनों को, अगर अच्छी लगी हो वीडियोस, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। मुझे पता है आप लोग फेसबुक और इंस्टाग्राम बहुत चलाते हो आजकल स्टूडेंट्स, हमें सर्च करिएगा फेसबुक इंस्टाग्राम पर Magnet Brains के नाम से और फॉलो करना ना भूलें फेसबुक इंस्टा ट्विटर टेलीग्राम पर। बन जाइए Magnet Brains फैमिली का हिस्सा। और भाई लास्ट में सबसे अच्छी बात, नोट्स आपका वेट कर रहे हैं वेबसाइट पर, लिंक है डिस्क्रिप्शन में। जी हाँ, ई नोट्स ई बुक्स आपका वेट कर रहे हैं, वेबसाइट पर है, लिंक डिस्क्रिप्शन में, क्लिक करिए, पहुंच जाइए, ग्रैब कर लीजिएगा नोट्स। 6 से लेकर 12 तक सारी क्लासेस के नोट्स अवेलेबल हैं। Okay students, it's time to good bye, it's time to say goodbye kids. Thank you so much all of you for, for, for watching me and Magnet Brains. I am Salik, your maths educator. I will meet you soon in the next class. Till that, bye bye, be happy, keep learning, keep growing, keep exploring. Bye bye students.